Hello guys, welcome back to my channel. मेरे आज के इस video में मैं आपके साथ नाइट का Skin Care routine share करने वाली हूँ। मैंने मॉर्निंग का Skin Care routine already आपके साथ शेयर किया हुआ है। अगर आपने वो video नहीं देखा तो डेफिनेटली आप देख लेना। मैं video के एंड में या आई बटन पे उसका लिंक ज़रूर दे दूँ। देखिए, नाइट का जो प्रोसेस होता है ना स्किन केयर का, वो मॉर्निंग से भी बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होता है, क्योंकि रात में ही हमारी जो स्किन है वो रिपेयर होती है। इसलिए नाइट का स्किन केयर डिसिप्लिन में फ़ॉलो करना मैं तो आपको बोलूँगी कि आपको ज़रूर करना ही है। अगर आप सिर्फ मॉर्निंग में ही कर रहे हो, नाइट में नहीं कर रहे हो, तो this is not a fair for your skin. So definitely आपको नाइट का Skin Care routine भी अच्छे से फॉलो करना है। अगर आप मॉर्निंग में एंड नाइट में दोनों टाइम में अच्छे से Skin Care routine को फॉलो करेंगे तो आपकी स्किन जो है वो अच्छी खासी मतलब मस्त हो जाएगी। फिर आपको अगर कहीं ऑन the spot बाहर जाना है तो आपको इतना ज़्यादा मेकअप नहीं करना पड़ेगा। आपकी स्किन ही इतनी ऑलरेडी अच्छी होगी ना कि आप थोड़ा सा टचअप करके भी बाहर जा सकेंगे। तो चलिए देखते हैं नाइट का Skin Care routine. सबसे पहला स्टेप है मेकअप को रिमूव करना। याद रहे, मेकअप को रिमूव हमें डायरेक्ट face wash से कभी भी नहीं करना है। हमें ऑलवेज क्लींजर का यूज़ करना है या फिर makeup remover का। अगर आपके पास वो ना हो तो आप कोई भी ऑयल का यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे मैं makeup remover pad ले लूँगी और ये गार्नियर का makeup remover ले लूँगी। ये बहुत ही अच्छा है, ट्रस्ट मी गाइस, ये आपके मेकअप को वन स्वाइप में ही अच्छे से रिमूव कर देगा। आप देख सकते हैं, आपको बस इसे अपने आंखों पे रखना है एंड 10 से 20 सेकंड के बाद इसे स्वाइप कर देना है। ये वन स्वाइप में ही आपका जो भी मेकअप है उसे रिमूव कर देगा। अगर आपका मेकअप वाटरप्रूफ है तो भी ये उससे अच्छे से रिमूव कर देगा। तो जैसा कि आप देख सकते हैं। और गाइज़, मैं यहाँ पे जो makeup remover pad use कर रही हूँ ना, वो भी बहुत ही अच्छा है। ये आपको मीशो से या कहीं से भी 40 या 50 रुपये में आराम से मिल जाएगा। आप इसे रीयूज़ भी कर सकते हैं। डेली टिश्यू को यूज़ करने से अच्छा है आप एक बार ये परचेज़ कर लीजिए। ये बहुत ही अच्छा वर्क करता है। जैसा कि आप देख सकते हैं, मेरा सारा मेकअप जो है वो अच्छे से रिमूव हो रहा है। अगर आपके पास ये वाला makeup remover ना हो तो आप कोकोनट ऑयल का भी यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। और अच्छे से मेकअप रिमूव हो जाने के बाद हम face wash का यूज़ करेंगे। face wash के लिए मैं यहाँ पे वाव का vitamin C brightening face wash use करने वाली हूँ। इसमें vitamin c है, ये आपके फेस को अच्छे से ब्राइट करेगा, आपकी स्किन को इवन करेगा और ये बहुत ही अच्छा face wash है। इसके साथ आपको आगे से ब्रश टाइप मिल जाता है जिससे आप डायरेक्ट अपने फेस को वॉश कर सकते हैं। आप देख सकते हैं कितना अच्छा है ये face wash, मुझे बहुत ही पर्सनली ये अच्छा लगता है। उसके बाद हम स्क्रबिंग करेंगे। यहाँ पर मैं Evryuth का scrub यूज़ करने वाली हूँ।
स्क्रब जो है हमें वीक में एक या दो बार ही यूज़ करना है, मैंने आपको हर वीडियो में बताया है। एंड अगर आप मॉर्निंग का स्किन केयर करते हो, रात का भी करते हो, तो आपको या तो मॉर्निंग में या तो रात में, दोनों में से एक टाइम में आपको स्क्रबिंग यूज़ करना है एंड पूरे वीक में एक से दो बार करना है। तो आप समझ गए होंगे मैं आपको क्या बताना चाह रही हूँ। स्क्रबिंग करने से हमारी स्किन में जितना भी डर्ट होगा वो निकल जाएगा, तो स्क्रबिंग करना भी बहुत ही ज़रूरी है। उसके बाद हमारे नाइट केयर स्किन केयर में हमें नेक्स्ट स्टेप यूज़ करना है टोनर। टोनर के लिए मैं यहाँ पे rose water ही यूज़ कर रही हूँ। बेसिकली मैंने इसे एक बोतल में ले लिया है एंड मैं इस बोतल को फ्रिज में ही रखती हूँ और जब भी मुझे टोनर करना होता है मैं इसे कर लेती हूँ। उसके बाद हम अच्छा सा मॉइस्चराइज़र लगाएंगे। मैं यहाँ पे पॉन्ड्स का मॉइस्चराइज़र लगा रही हूँ, ये मेरा फेवरेट है, आपने हर एक वीडियो में देखा ही होगा। और ये मुझे बहुत ही लाइट वेटेड लगता है और ये मेरी स्किन को बहुत ही सॉफ्ट बनाता है। उसके बाद मैं यहाँ पे सीरम के लिए गार्नियर की ही सीरम यूज़ कर रही हूँ। ट्रस्ट मी गाइस, ये वाली सीरम मेरी बहुत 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 ही फेवरेट है। जितने भी डार्क स्पॉट्स होंगे आपके वो सभी ये रिड्यूस करेगा, आपकी स्किन को ब्राइट बनाएगा। इसमें vitamin c है जो कि बहुत ही अच्छा है एंड आप एक बार इस सीरम को ज़रूर ट्राई करिएगा, ये बहुत ही अच्छा रिजल्ट देती है। उसके बाद लिप्स पर हम लिप बाम लगाएंगे। अगर आपके पास ये ना हो तो आप वैसलीन का भी यूज़ कर सकते हैं, वो भी बहुत अच्छा वर्क करता है। सारी प्रोडक्ट्स की डिटेल्स मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। तो जैसे कि मैंने आपको सभी स्टेप्स बताए हैं, आपको अच्छे से उन्हें फॉलो करना है। मेकअप को रात को लगा के बिल्कुल नहीं सोना है, उसे अच्छे से रिमूव करना है, देन फेस वॉश करना है, स्क्रब करना है। स्क्रब आपको वीक में एक से दो बार करना है। अगर आप मॉर्निंग में स्क्रब करते हो तो ज़रूरी नहीं है कि आपको रात में भी स्क्रब करना है, आपको बस वीक में एक से दो बार स्क्रब करना है, फिर चाहे मॉर्निंग में करो या नाइट में करो। And toner, moisturiser and serum या नाइट क्रीम, आप जो भी यूज़ करते हो, आपके पास जो भी अवेलेबल प्रोडक्ट्स हैं आपको उन्हीं से अपना स्किन केयर करना है। ऐसा ज़रूरी नहीं है कि मैंने जो भी प्रोडक्ट्स दिखाए आपको उन्हीं को यूज़ करना है। तो यहाँ पर मैंने जितने भी स्टेप्स बताए हैं उससे आपको रेगुलर नाइट को अच्छे से फॉलो करना है। एंड अगर आप मेरी चैनल पे नए हैं तो मेरी चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। एंड अभी नवरात्रि आने वाली है तो मैं सारे नवरात्रि के रिलेटेड ही वीडियो पोस्ट कर रही हूँ, तो मुझे सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। एंड बहुत ही जल्दी मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ। Bye bye.